होंगे बच्चों। आज हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? आज हम पढ़ेंगे अलजेब्रा का सेकेंड चैप्टर Quadratic Equation। आप लोग बच्चों नाइन्थ में भी पढ़े होंगे Quadratic Equation क्या होता है, जिसकी डिग्री टू हो। ऐसे इक्वेशन जिस वेरिएबल की डिग्री टू हो उसे बोलते हैं Quadratic Equation। आते हैं बच्चों, देखते हैं कुछ इसके बेसिक कंसेप्ट और इसको इंट्रोड्यूस करते हैं, ये होता क्या है Quadratic Equation। पहले बच्चों जब मैं ये चैप्टर देख रहा हूँ ना, इसमें फर्स्ट पेज पे दिया गया linear polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial. ये लीनियर पॉलिनोमियल का मतलब होता है टर्म्स, मतलब क्या, ये x प्लस वन, इसको बोलेंगे ये एक दो, कितने हैं दो, तो उसको बोलते हैं बाइनोमियल, बाइनोमियल। और अगर x रहा तो उसको बोलते हैं मोनोमियल, मोनोमियल। मोनोमियल का मतलब होता है बच्चों एक, और बाइनोमियल का मतलब होता है दो। फिर एक बार आता है ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल और जो मतलब ट्राइनोमियल का मतलब होता है जिसके पास तीन टर्म हो, जैसे कि x square plus x plus one, जिसके पास कितने टर्म हो, तीन टर्म हो। और एक आता है पॉलिनोमियल जिसमें पूरा आ जाता है, पूरा क्या है, ये सब पॉलिनोमियल है। तो लीनियर पॉलिनोमियल, लीनियर का मतलब होता है बच्चों जो वेरिएबल है, कोई भी वेरिएबल हो उसका पावर कितना हो, वन हो। लीनियर पॉलिनोमियल का मतलब होता है the variable which contain the maximum power is one, मतलब मैक्सिमम उसका जो पावर रहेगा, पावर, इंडेक्स और डिग्री, ये जो इंडेक्स, डिग्री, पावर सब एक ही होता है। ये जो टू है ना, इसको बोलते हैं पावर भी बोला जाता है, डिग्री भी बोलते हैं और इंडेक्स भी बोलते हैं, सब एक ही का नाम है। जैसे मेरा नाम विशाल है, कई लोग घर में कुछ और बुलाते हैं, बाहर कुछ और बुलाते हैं, स्कूल में कुछ और नाम है, तो है तो एक ही ना। वैसे ही ये टू है, मतलब ये टू जो पावर है इसे कभी इंडेक्स बुलाते हैं, कभी डिग्री बुलाते हैं। तो लीनियर पॉलिनोमियल का मतलब होता है जिसकी डिग्री वन हो। लीनियर पॉलिनोमियल का मतलब क्या होता है बच्चों, जिसकी डिग्री वन हो। आओ देखते हैं, जिसकी डिग्री वन हो, लीनियर पॉलिनोमियल मतलब डिग्री वन हो। एग्जाम्पल क्या है, x प्लस वन, ये जो x है, x की डिग्री कितनी है, वन है। ये जो वन है, वन की डिग्री कितनी है बच्चों, जीरो है। कोई भी नंबर, कोई भी नंबर इनफाइनाइट, कोई भी नंबर, उसकी डिग्री कितनी होती है बच्चों, जीरो होती है। उसे क्या बोलते हैं बच्चों, कांस्टेंट। क्या बोलते हैं बच्चों, कांस्टेंट टर्म। ये जो जिसकी डिग्री जीरो है, वन जो है, जो भी कोई भी नंबर हो, एक्स वाई जेड कोई भी नंबर हो, उसकी डिग्री कितनी होती है, जीरो। और ये स्टार्टिंग फ्रॉम वन होता है। कोई भी अगर ए प्लस वन है तो ए की डिग्री क्या है, वन है। ए की डिग्री क्या है बच्चों, वन है।
तो ये आपका पहला एग्जाम्पल क्या हो गया, लीनियर पॉलिनोमियल। लीनियर पॉलिनोमियल का मतलब होता है जिसकी डिग्री वन हो। ये एक्स की डिग्री कितना है बच्चों, वन है। अब देखते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक का मतलब इसके शब्दों में ही आ जाता है, ये वर्ड ही सुन के पता चल जाता है। क्वाड्रेटिक का मतलब होता है टू, मतलब जिसकी डिग्री टू हो। एग्जाम्पल क्या है, X square plus X plus one. यहां से देखूंगा इसकी डिग्री जीरो है, इसकी डिग्री वन है, इसकी डिग्री टू है। तो ऐसी ये डिग्री वन को लिखते नहीं है ना जीरो को। जीरो क्या होता है मेरा, ये कांस्टेंट टर्म होता है। वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, चाहे यहाँ पे कुछ भी लिखूं, थ्री भी लिखूंगा तो ये मेरा कांस्टेंट टर्म होता है। तो यहाँ पे क्या है, मैक्सिमम डिग्री कितनी है, एक ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन या फिर ये एक पॉलिनोमियल है, इस पॉलिनोमियल का जो मैक्सिमम डिग्री, यहाँ पे डिग्री वन है, यहाँ पे डिग्री टू है, जो सबसे बड़ा डिग्री इस पॉलिनोमियल का है वह टू है, इसलिए वे क्या आ जाएगा बच्चों, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। थर्ड क्या है, क्यूबिक। क्यूबिक का मतलब होता है बच्चों जिसकी डिग्री थ्री हो, जिसकी डिग्री थ्री हो। Example x cube x square plus x plus two is equals to zero. ये, ये क्या होता है बच्चों, जीरो लिखो या प्लस ना लिखो, तो इसे क्या बोलते हैं बच्चों, ये आपका क्या है, क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्यूबिक पॉलिनोमियल मतलब होता है ये जो इक्वेशन होता है इसकी मैक्सिमम डिग्री कितना है, वन है। कितना है बच्चों, इसकी मैक्सिमम डिग्री कितना है बच्चों, थ्री है। कितना है, थ्री। क्यूबिक में मैक्सिमम डिग्री कितनी होनी चाहिए, थ्री। क्वाड्रेटिक में मैक्सिमम डिग्री टू, लीनियर में मैक्सिमम डिग्री वन। तो उस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके ये समझ लो बच्चों, लीनियर का मतलब होता है डिग्री वन। जैसे आपका पहला चैप्टर था linear equation in two variable, दो वेरिएबल के साथ मैं इक्वेशन सॉल्व कर रहा हूँ, दोनों वेरिएबल की जो डिग्री है वह क्या है, वन है, इसलिए बोलते हैं linear equation in two variable. तो linear polynomial the variable contain degree one, quadratic मतलब डिग्री टू, क्यूबिक डिग्री थ्री, जिसकी डिग्री कितनी हो, थ्री हो, उसे बोलते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डिफाइन देखते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता क्या है। The equation involving one variable, the equation involving one variable and having two as the maximum index. Maximum index मतलब होता है जो ये है इसमें वन भी है टू भी है, लेकिन मैक्सिमम कितना होना चाहिए, सिर्फ दो, दो से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैक्सिमम इंडेक्स मतलब maximum power, maximum degree. Maximum degree कितनी होनी चाहिए बच्चों, टू होनी चाहिए। तो the equation involving one variable and having two as the maximum index of the variable. किसका वेरिएबल, वेरिएबल का मतलब क्या होता है बच्चों, A B C D E A to Z, जितने भी ए बी सी डी के अल्फाबेट होते हैं उसको बच्चों क्या बोलते हैं, वेरिएबल। क्या होता है, वेरिएबल। तो Index of the variable is called the quadratic equation. Quadratic equation क्या होता है? The equation involving one variable and having two as the maximum index of the variable is called the quadratic equation. जैसे कि ये इस, ये इक्वेशन में इसकी मैक्सिमम जो डिग्री है वे क्या है? टू है, मैक्सिमम डिग्री टू है। वेरिएबल कौन सा है? एक ही है, एक्स है। यहाँ पे भी एक्स है, इससे फर्क नहीं पड़ता। मैं एक्स लिया तो पूरा एक्स है, अगर वाई लिया तो पूरा वाई है। तो maximum involving one variable is called quadratic equation. आ जाते हैं बच्चों Quadratic Equation के जनरल फॉर्मूला देख लेते हैं। जनरल फॉर्म क्या होता है Quadratic Equation के? A x square plus b x plus c is equals to zero. ये जो ए बी सी है ना, ये क्या है? रियल नंबर है। रियल नंबर क्या होता है? ये, ये मतलब नेगेटिव भी पार्ट आते आ जाते हैं, पॉजिटिव वाले भी नंबर आ जाते हैं, फ्रैक्शन में भी जो नंबर आ जाते हैं वे भी, रूट में जो रहते हैं वे भी नंबर। तो ए बी सी क्या है बच्चों? रियल नंबर है। लेकिन ये ए कभी भी जीरो नहीं होगा, क्योंकि अगर यही क्यों क्योंकि अगर ये एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का मतलब होता है इसके पास वन है, एक्स का मतलब होता है इसके पास वन है, तो हमेशा इसके पास जब वन रहता है, जो कि वन लिखते नहीं है, तो वन एक्स स्क्वायर रहता है। अगर जीरो कर दूंगा तो मतलब एक्स स्क्वायर रहेगा ही नहीं, भाई स्टार्टिंग फ्रॉम here होगा। जब स्टार्टिंग फ्रॉम here रहेगा तो मतलब इसकी डिग्री वन है, जो कि Quadratic Equation फॉर्म ही नहीं होगा। तो इसका जनरल फॉर्मूला, जनरल फॉर्मूला क्या है इसका? A x square plus b x plus c is equals to zero, जहां पे ए बी सी क्या है? रियल नंबर है, और a is not equals to zero. कभी भी मेरा ये जो ए वाला टर्म रहेगा इक्वल्स टू जीरो नहीं रहेगा, और बी चाहे जीरो रहे चाहे सी रहे उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये मेरा ए वाला टर्म जीरो नहीं होना चाहिए। जैसे कि कभी ऐसे हो जाता है x square is equals to zero, इसे भी बच्चों Quadratic Equation बोलेंगे, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर जो है इसका जो ये कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट मतलब ये जो वेरिएबल के साथ जो रहता है उसको बोलते हैं कोफिशिएंट। कोफिशिएंट का मतलब क्या होता है? ये जो वेरिएबल है, वेरिएबल के साथ जो रहता है बच्चों उसको बोलते हैं कोफिशिएंट। तो ये वेरिएबल के साथ कितना कोफिशिएंट है? वन है। मुझे फर्क नहीं पड़ता मेरा बी कितना है, सी। इसको अगर जनरल फॉर्म में लिखूंगा तो x square plus zero x plus zero is equals to zero ऐसे लिखेंगे, क्योंकि जीरो एक्स प्लस जीरो मतलब ये इसकी डिग्री वन है, इसकी डिग्री जीरो है, लेकिन जीरो जीरो मतलब उसका कोई वे मतलब ही नहीं होता, बिना लिखे भी इसका आंसर यही है और लिखने से भी। लेकिन इसको कौन से फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया? जनरल फॉर्म में। कौन से फॉर्म में? जनरल फॉर्म में। तो देखते हैं बच्चों ये इसका क्या है? जनरल फॉर्मूला है। किसका?
ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये जनरल फॉर्म है। जनरल फॉर्म को कभी-कभी बोला जाता है बच्चों स्टैंडर्ड फॉर्म। क्या बोलते हैं? Standard form. स्टैंडर्ड फॉर्म और जनरल फॉर्म एक ही होता है। कांस्टेंट टर्म, ये जो A x square plus B x plus C, इसका पावर वन होता है, इसका पावर टू होता है, ये जीरो पावर होता है, इसका पावर क्या होता है? जीरो। सी क्या है? कांस्टेंट टर्म, तो सी को क्या बोलते हैं बच्चों? कांस्टेंट टर्म। ये जो सी रहता है इसकी वैल्यू क्या होती है? कोई भी नंबर होता है, कोई भी नंबर, रियल नंबर, कोई भी नंबर, उसके साथ वेरिएबल ना लगा रहे, कोई भी number without variable is called as constant term. Any, any number without variable, any number without variable is called as constant term. Coefficient क्या होता है? ये जो वेरिएबल है एक्स, ये जो वेरिएबल है एक्स स्क्वायर, इसके साथ जो रहता है ये ए, इसको बोलते हैं कोफिशिएंट। कोफिशिएंट का मतलब होता है बच्चों नंबर। ये एक्स के साथ कौन है? बी, ये क्या है? कोफिशिएंट। ये सी कौन सा है? नंबर है, इसको बोलते हैं बच्चों कोफिशिएंट। कोफिशिएंट क्या होता है? ए होता है, बी होता है, सी होता है। ये सब क्या है बच्चों? कोफिशिएंट है। किसके? A x square plus B x और सी के। ये क्या है? कोफिशिएंट। इसका कोफिशिएंट ए है, इसका कोफिशिएंट बी है, बाकी ये सी एज इट इज है। ये सी लिखो ना लिखो, कोफिशिएंट में इतना आता है। ए एक्स, एक्स के साथ क्या है? ए है, तो ए कोफिशिएंट है। एक्स के साथ बी है तो बी इसका कोफिशिएंट है। तो देख लेते हैं बच्चों, इंडेक्स, डिग्री, पावर सब एक ही होता है, तीनों का मतलब एक ही होता है। तो ये आपके टेक्स्ट बुक में एक ऐसे एक्टिविटी दिया था, इसको सॉल्व करते हैं। एक ये इक्वेशन दिया गया है x square minus four is equals to zero, इसको कन्वर्ट किसमें करना है? जनरल फॉर्म में। जनरल फॉर्म क्या होता है? A x square plus B x plus C is equals to zero. आओ देखते हैं कन्वर्ट। ये जो है ये एक्स स्क्वायर है, मतलब ये ए एक्स स्क्वायर है, ये जो है ये नंबर है। नंबर का मतलब क्या होता है बच्चों? ये कांस्टेंट टर्म है, सी है। अगर इसको जनरल फॉर्म में लिखूंगा कैसे लिखूंगा? क्या है? एक्स स्क्वायर, जो अगर बीच का टर्म नहीं रहता ना तो प्लस जीरो लिखने का, zero x minus four is equals to zero. ये आपका क्या आ जाएगा बच्चों? इसका general form x square plus zero x minus four is equals to zero. इसमें मुझे क्या निकालना है? A B C, A B C निकालना है। ए क्या होता है? एक्स स्क्वायर के साथ जो रहता है वो ए होता है, तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या रहता है? हमेशा वन रहता है। क्या रहता है? वन। जिसमें कुछ ना दिया हो, सिर्फ वेरिएबल, कोई भी वेरिएबल बच्चों क्या कंटेंट करता है? वन। जीरो से मल्टीप्लाई करूंगा जीरो हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय वन करूंगा तो इटसेल्फ रहेगा। अगर ए मल्टीप्लाई बाय वन करूंगा तो ए ही आएगा, तो उसके साथ क्या रहता है बच्चों? वन। तो ए के साथ क्या है? वन है। बी, ये बी है, एक्स के साथ क्या है? बी, तो बी के साथ क्या है? जीरो। सी के साथ क्या है बच्चों? ये अगर इसको कंपेयर करूंगा यहाँ पे, यहाँ पे रहता है प्लस सी और यहाँ पे क्या है? माइनस है, माइनस है, मतलब क्या सी की वैल्यू क्या है? माइनस फोर। सी की वैल्यू क्या है बच्चों? Minus four. Same to same इसको भी करेंगे, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर स्टैंडर्ड फॉर्म में करूंगा, मतलब जनरल फॉर्म में। ये टू वाई को ये साइड लाऊंगा इक्वल्स टू के, तो क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस टू वाई। ये माइनस सेवन को इक्वल्स टू के ले आया तो बच्चों क्या हो जाएगा, plus seven is equals to zero. तो उसमें ए की वैल्यू क्या है, वन है, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस टू। क्योंकि मैं जनरल फॉर्म में देख रहा हूं, मेरा बीच में क्या आता है बच्चों, प्लस आता है, हमेशा क्या आता है प्लस, लेकिन यहाँ पे माइनस, इसलिए बी की वैल्यू क्या है माइनस टू, और सी कितना है बच्चों सेवन, सी कितना है सेवन। और ये last x square plus two x is equals to zero, इसको करूंगा तो x square plus two x plus zero is equals to zero, ये जीरो लिखूं ना लिखूं मेरे ऊपर है। तो x square plus two x plus zero is equals to zero, इसमें ए की वैल्यू क्या आई बच्चों वन, बी की वैल्यू टू और सी की वैल्यू जीरो। सी क्या होता है बच्चों, कांस्टेंट टर्म होता है, जिसका डिग्री जीरो होता है उसको बोलते हैं कांस्टेंट टर्म, जिसकी डिग्री जीरो होती है उसको बोलते हैं कांस्टेंट टर्म। ये आपका बच्चों एक्टिविटी था कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया था, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को मुझे जनरल फॉर्म में कन्वर्ट करना था, जनरल फॉर्म को एक और नाम दिया गया स्टैंडर्ड फॉर्म, फिर ए बी सी निकालना था। क्या निकालना था, ए बी सी। कोफिशिएंट का मतलब क्या होता है, ये जो वेरिएबल के साथ जो रहता है उसको बोलते हैं कोफिशिएंट, वेरिएबल के साथ जो रहता है उसको क्या बोलते हैं बच्चों, कोफिशिएंट। और एक वर्ड आता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, कभी आप रूट सुनोगे, root of the quadratic equation. Root का मतलब क्या होता है बच्चों, ये जो दिया हूं एक्स क्यूब, ये जो है x square plus x plus three is equals to zero, ये जो एक्स की वैल्यू होती है, एक्स की वैल्यू वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, सिक्स हो, सेवन हो, जो भी वैल्यू होती है एक्स की, वह जो आंसर होता है उसको बोलते हैं बच्चों रूट। एक्स की जो भी वैल्यू रहती है उसको क्या बोलते हैं, रूट। तो रूट या फिर सोल्यूशन, एक्स की वैल्यू अगर वन हो, टू हो या माइनस वन हो, माइनस टू है, कोई भी वैल्यू हो, जो मेरे इक्वेशन को क्या करो बच्चों, सेटिस्फाई। सेटिस्फाई का मतलब होता है अगर यहाँ x की वैल्यू वन लूंगा इज इक्वल्स टू जीरो आ रहा है, अगर इसको सॉल्व करते हुए मेरा इक्वेशन क्या हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है, तो ये क्या है, this is the root of my given equation, मतलब माई गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जो इक्वेशन मुझे क्वाड्रेटिक इक्वेशन का दिया था वे इसका रूट है। रूट, रूट का मतलब होता है सोल्यूशन, किसका, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। रूट का मतलब क्या होता है बच्चों, सोल्यूशन, मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये आपके बच्चे कुछ बेसिक कंसेप्ट थे किसके रिलेटेड, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल होता क्या है, ये सब है बच्चों। इसके बाद हम क्या सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिस सेट। ये सब कंसेप्ट आप याद करके रखना, मैं प्रैक्टिस सेट के मैं वीडियो अपलोड करता हूँ बच्चों, पूरा सॉल्व करके, एक भी सम छोड़ूंगा नहीं, हर एक सम उसमें से करवाऊंगा। ओके बच्चों, थैंक यू, बाय।